हलो माई दिया फ्रेंज और स्टूदेंस में हो राव मरिसाथ दिया फ्रेंज आज इस लेसल में हम सिखेंगे इनर जिफी का प्रयुक तो चलिए स्टार्ट करते हैं देखिए इनर जिफी इस इनर जिफी का बतलब होता है चुटकियों में किसी काम को चुटकियों में करना या कुछ चुटकियों में हो जाना किसी काम को चुटकियों में करना या कोई काम या कुछ भी चुटकियों में हो जाना जब ऐसी सिट्वेशन आती है तब इस इनर जिफी का प्रयुक होता है आपको समझ में आया होगा तो चलिए आप इसका कुछ इंज़ लेते हैं जिसके मध्यम से आप अच्छे तरह समस्था को चुटकियों में मैं इस समझ्या का हल कर सकता हूं चुटकियों में मैं इस समझ्या का हल कर सकता हूं तो चलिए और एक एजब लेखते हैं Everything will be all right in a different चुटकियों में सब कुछ ठीक हो जाएगा चुटकियों में सब कुछ ठीक हो जाएगा तो चलिए और एक दिखते हैं It's impossible to do this work in a GP चुटकियों में इस काम को करना असंभव है चुटकियों में इस काम को करना असंभव है नाम मुन कहला है तो चलिए और एक एजब लेखते हैं उसने मेरे लिए चुटकियों में चाय बना दी उसने मेरे लिए चुटकियों में चाय बना दी तो चलिए और एक एक एजब लेखते हैं Any language can be not energy fit किसी भी भासा को चुटकियों में सिखी नहीं चाय सकती है किसी भी भासा को चुटकियों में चाय सकती है तो चलिए और एक एक एजब लेखते है He can benefit you energy fit वहां तुम्हें चुटकियों में हरा सकता है तो चलिए और एक एजब लेखते है We got ready for the party energy fit चुटकियों में हम पार्टी के लिए तयार हो गए चुट्कियों में हम पार्टी के लिए तयार होगे तो चलिए इस लेशन का लास्टार देखते हूं जब सी हाव आई फिनिश एक एनरजी फी बस देखो चुट्कियों में मैं कैसे इसको खतम करता हूं अबस देखो चुट्कियों में कैसे इसको खतम करता हूं ओकी फ्रेंग्स यह था एना जीवी का प्रियोंग चुट्कियों में किसी काम को करना या चुट्कियों में कुछ हो जाना के अर्थ में आपको समस में आया होका। आप चाहें तो इसका स्क्रिंशॉट ले सकने में साट हो जाते हुए। अब तर अपने स्क्रिंशॉट ले लिया होका। आपको अच्छी तरह समस में आया होका। अगर समस में आया हो तो सबसे पहले आप इसका प्रैक्टिस करें। प्रैक्टिस बहुत ही जौरत है। और जब इसकी सिच्वेशन आये प्रयोट करें। आपको अगर अच्छी लेगी होगी। अगर अच्छी लेगी हो तो प्रैस इस वीडियो को एक लाइक करें। और कमेंट भी करें। और जो भी आपकी तरह इंग्री सिखने में इंट्रेशन है। उनके साथ इस वीडियो को ज़्यादा श्यार करें। और अगर अभी तक हमारी इस चैनल को सब्सक्राइब करें। और सब्सक्राइब के पास जो बेल का एकन है। उस बेल का एकन को प्रेस करें। ताकि आभी बाली हमारी हर वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलते रहें। आज के लिए इतना फिर मिलेंगे अगले लेसर में। थैंक यू, थैंक यू for watching this video, keep watching my videos and keep learning English. थैंक यू.